हेलो दोस्तों, welcome to cook with Aizah. दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए मिष्टी दोही की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये बंगाली स्वीट है और बहुत ही पसंद करके खाई जाती है। तो चलिए देखते हैं कि हमने इसमें क्या-क्या यूज़ किया है और इसे किस तरह बनाया है। बेसिकली इसे कैरमलाइज कर्ड भी आप कह सकते हो। तो चलिए देखते हैं कि हमने इसे किस तरह बनाया है। तो मैंने यहाँ पे 300 एम एल मैंने मिल्क लिया हुआ है, तकरीबन तीन कप दूध, जिसे मैंने दो कप एक साथ रखा हुआ है और एक कप अलग रखा है। साथ ही मैंने हाफ़ कप यहाँ पे कर्ड लिया है, दही, जिसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। साथ ही यहाँ पर हाफ़ कप शुगर है एंड अगेन मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप शुगर ली है। तो सबसे पहले हम एक बर्तन लेंगे जिसमें हमें कैरमल करना है, शक्कर को कैरमलाइज़ करना है। तो हम उसमें आधा कप शक्कर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमने गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है और गैस की फ्लेम लो है। तो एक बात का ख्याल रखना फ्रेंड्स कि जब भी आप शक्कर को कैरमलाइज़ करेंगे तो बिल्कुल भी जल्दी मत करना, क्योंकि अगर शक्कर जल गई तो पूरा टेस्ट ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पे हमें बहुत ही पेशेंस के साथ शक्कर को कैरमलाइज़ करना है। तो आप देख सकते हो जब हल्की हल्की शक्कर मेल्ट होना चालू हो जाएगी तब हम इसमें चम्मच चलाएंगे और बहुत ही एहतियात के साथ, बहुत ही ध्यान से हमें शक्कर को कैरमलाइज़ करना है। तो आप देख सकते हो कि मीडियम फ्लेम पे, लो फ्लेम पे हमने शक्कर को अच्छे से कैरमलाइज़ कर लिया है। पूरी तरह से शक्कर डिज़ोल्व हो चुकी है, कैरमलाइज़ हो चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। तो यहाँ पे शक्कर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, अच्छे से कैरमल हो चुकी है, शक्कर कैरमलाइज़ हो गई है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध, जो हमने एक कप अलग रखा था, ये वाले दूध को हम इसमें ऐड कर देंगे। तो सारा दूध एक ही साथ हमें ऐड नहीं करना है, आधा आधा करके ऐड करना है। तो इसमें लम्स पड़ सकते हैं, तो इस बात से टेंशन लेने की कोई बात नहीं है इस बात का। जैसे जैसे दूध गर्म होता जाएगा वैसे वैसे शक्कर मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो अब हम बाकी का बचा हुआ दूध भी आधा जो हमने रखा था इसे भी ऐड कर देंगे। और अब हम गैस की फ्लेम को हाई करेंगे और अच्छी तरह से शक्कर के मेल्ट होने तक हम इसे चलाते हुए पकाएंगे। तो यहाँ पर टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। शक्कर जैसे जैसे दूध गर्म हो जाएगा शक्कर पूरी तरह से मेल्ट हो जाएगी। तो आप देख सकते हो कम से कम तीन से चार मिनट लगे थे हमें शक्कर को मेल्ट होने में। तो जैसे जैसे दूध गर्म होता गया वैसे वैसे शक्कर मेल्ट होते गई। अब हमने जो दो कप दूध एक साथ रखा था हम इसे इसमें ऐड कर देंगे।
और फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमने दो कप जो एक्स्ट्रा रखा था, अलग से दूध रखा था, इसे भी हमने इसमें ऐड कर दिया है। और अब हम इसमें one fourth cup sugar add करेंगे जो हमने ली थी। आधा कप का हमने कैरमलाइज़ किया था शक्कर को और वन फोर्थ कप हम इसमें बाद में ऐड करेंगे दूध में। तो अब हम इसे उबाल लेना है दूध को और दूध को हल्का सा रिड्यूस होने तक पकाना है हमें अच्छे से। तो आप देख सकते हो कि दूध को उबाल आ चुका है। अब हम दूध हल्का जब तक रिड्यूस नहीं होता है तब तक हम इसे पकाएंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे चम्मच चलाते हुए। फ्रेंड्स, मिष्टी दोही दो तरीके से बनती है, एक शक्कर के साथ और दूसरी गुड़ के साथ। तो इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट टाइम आपके साथ गुड़ से किस तरह बनती है ये भी रेसिपी शेयर करूँगी। तो यहाँ पे हमने हाफ़ कप कर्ड लिया था, दही लिया था, जिसे हमने मलमल के कपड़े में बांध कर टंग टांग कर रखा था ताकि उसका पूरा पानी एक्स्ट्रा जो होता है वो निकल जाए। तो अब हम इसे अच्छे से मैश कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हो कि हमने यहाँ पे अच्छे से इसे मिक्स कर लिया, अच्छे से चम्मच की मदद से मैश कर दिया है। अब हम इसे एक साइड पे रखेंगे। तो यहाँ पे दूध हल्का सा रिड्यूस हो चुका है। कम से कम छः से सात मिनट लगे थे हमें इस दूध को रिड्यूस करने के लिए मीडियम फ्लेम पे। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हो, हल्की हल्की थिक होना चालू हो गई है। तो अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ़। हमें इससे ज़्यादा रिड्यूस नहीं करना है दूध को। तो अब हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। हमने बर्तन को गैस से नीचे उतार दिया था। अब हम इसका हल्का ठंडा होने का वेट करेंगे, लुक वार्म, और फिर हम इसमें बाकी का प्रोसेस करेंगे। तो ये हल्का ठंडा हो चुका था। तो अब हम इसमें दूध दही ऐड करेंगे, सॉरी। तो हम पहले थोड़ा थोड़ा दूध का मिक्सचर दही में ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि लम्स ना पड़े इसमें। तो आप देख सकते हो कि हमने दूध डालकर अच्छे से दही को मिक्स कर लिया है। तो अब हमने सारा दही का मिक्सचर दूध में डाल दिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। विस्कर की मदद से हम इसे अच्छे से विस्क कर लेंगे ताकि कोई भी लम्स ना रहे इसमें। तो आप देख सकते हो विस्कर की मदद से बहुत ही जल्दी दही अच्छे से विस्क हो गया है पूरी तरह से। एकदम एकदम क्रीमी बैटर रेडी हो गया था बनकर। तो आप देख सकते हो और बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मिष्टी दोही को अक्सर मिट्टी के बर्तनों में जमाया जाता है। मेरे पास मिट्टी के बर्तन अवेलेबल नहीं थे, इसके लिए मैंने स्टील के और कांच के बर्तन लिए थे। तो आप देख सकते हो मिल्क की मिल्क की कंसिस्टेंसी बहुत ही थिक है। तो हमने यहाँ पे इसे बर्तन में सेट करने के लिए रख दिया था। कम से कम सात से आठ घंटे के लिए हम इसे सेट करने के लिए रख देंगे।
तो आठ घंटे बाद हमने इसे चेक किया था, ये बहुत ही अच्छे तरीके से सेट हो चुकी थी। तो अब हम इसे दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि अच्छे से ठंडा हो, ताकि बाद में खाने में मज़ा आए। तो अब हम मिलते हैं दो से तीन घंटे बाद। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप, मैं आपको दो से तीन घंटे के बाद फ्रिज से निकाल कर आपको इसका लुक दिखा रही हूँ। बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हुई थी, बहुत ही टेस्टी बनी थी। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको भी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही हमारे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे, वो भी फ्री में। अल्लाह हाफिज़।